हेलो फ्रेंड्स, मैं meera श्रीवास्तव आपका अपने चैनल meera's food corner पर स्वागत करती हूं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करें। आज मैं टेंगन मसाला Fish Curry की recipe लेकर के आई हूं। वीडियो देखने के बाद मेरे चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें, कमेंट करके बताएं कि आज की मसाला Fish Curry कैसी लगी आपको।
मैंने लिया है 500 ग्राम टेंगन फिश, या आप रोहू फिश भी ले सकते हैं। इसको अब अच्छी तरह से धुल लिया है। फिश मैरिनेशन के लिए 2 टुकड़ा अदरक का, लहसुन, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, 2 चम्मच अरारोट, स्वादानुसार नमक। ग्रेवी के लिए आधा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच जीरा, चौथाई चम्मच काली सरसों के दाने, 2 तेज़पत्ते, 2 हरी मिर्च, 3 प्याज, 2 टमाटर, 1 टुकड़ा अदरक का, लहसुन, सूखे मसालों 1 टेबलस्पून गरम मसाला, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच काली सरसों के हमने पाउडर बना लिया है, धनिया पाउडर 2 टेबलस्पून, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इस मैरिनेट करने के लिए हमने अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया है। हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे फिश पे अच्छी तरह से रब करेंगे। फिश मैरिनेट हो चुका है। इसे 5 से 7 मिनट हम छोड़ देंगे। कढ़ाई गरम है और इसमें हमने 3 बड़े चम्मच तेल लिए हैं। अब इसे हम गरम होने देंगे। गरम हो चुका है, मेथी दाना डाल देंगे।
जीरा डाल देंगे, सरसों, हरी मिर्च, तेज़पत्ता, इसे थोड़ा चला लेंगे। अब हम पिसे हुए मसाले अदरक, लहसुन और प्याज के पेस्ट को डाल के इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। टमाटर के जो पीसा हुआ था उसे हम डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे। टमाटर के डालते ही हम नमक डालेंगे। अब हम धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर को डालेंगे और अच्छी तरह से इसे चला लेंगे। हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च जो कि ग्रेवी को कलर देगा, सरसों पाउडर, इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मसाला अच्छी तरह से पक चुका है और ये तेल भी छोड़ रहा है। अब हम पानी उतना ही डालेंगे जितना हमको गाढ़ी ग्रेवी रखनी हो। अब कुछ देर इसे हम पका लेंगे। मसाले अच्छे से अब्जॉर्ब हो चुके हैं। अब इस पर हम अरारोट की कोटिंग कर देंगे। अच्छे से रब कर लें जिससे कि अरारोट इसमें चिपक जाए। अब हमारा पैन गरम है। इसमें हमने पहले से ही एक चम्मच, बड़ा चम्मच तेल डाल रखा है। इसे इस पर हम सैलो फ्राई कर लेंगे। मछली पकने में 3 से 4 मिनट। मछली को अब हम दूसरे साइड भी पलट लेंगे और ये अच्छा सा क्रिस्पी दिख रहा है। मछली को पकने में 3 से 4 मिनट लग जाता है। ग्रेवी हमारी तैयार है। अब इसमें हम फ्राइड फिश को डालेंगे।
मछली तो पकी हुई है, पर इसे हमें सिर्फ इसमें मसालों को एब्जॉर्ब कराना है, जो कि हमें 5 मिनट रखना पड़ेगा। गरम मसाले को ऐड करेंगे और इसे 1 मिनट और पकाएंगे, जिससे उसमें मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। और ये रेडी है खाने के लिए। हमारी टेंगन फिश मसालेदार तैयार है। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।